Infinix zero 30 4g officially Infinix ने लॉन्च कर दिया है। अब इसमें एक से दो फीचर्स ऐसी हैं जिस प्राइस रेंज पे ये वाला स्मार्टफोन आता है इसको बाकियों से स्पेशल बना देती हैं। कुछ अर्सा पहले मैंने Infinix zero 30 5G का unboxing और review आपको प्रोवाइड किया था कि जिस प्राइस रेंज पे वो आता है क्या आपको वो वाला स्मार्टफोन लेना चाहिए या फिर किसी और स्मार्टफोन की तरफ जाना चाहिए। यहाँ पे उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वो वाली वीडियो चेकआउट करना चाहें तो कर सकते हैं। पसंद आए तो मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें। Thank you very much. अब Infinix zero 30 5G और Infinix zero 30 4G में मेन डिफरेंस एक तो कैमराज में है और दूसरा प्रोसेसर में है। डिज़ाइन ओवरऑल सेम रखा गया है, लेकिन बैक साइड पे जो कैमरा की शेप है उसको चेंज कर दिया गया है, लेकिन कैमराज इस बार भी बैक साइड पे तीन हैं। सबसे पहले डिज़ाइन और डिस्प्ले की ही बात कर लें तो 6.7 इंचेस का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ 1 बिलियन कलर्स वाला 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का curved AMOLED display provide किया गया है। तो ये चीज़ अच्छी है कि zero 30 5G में जो उसकी मेन हाईलाइट थी curved AMOLED display, उसको यहाँ पे वैसे ही रखा गया है और उसके साथ I P fifty four की वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डुअल स्पीकर की सपोर्ट है और डिस्प्ले पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड की गई है। अब यही जो इस स्मार्टफोन का डिज़ाइन है यानी कि curved AMOLED display, जिस प्राइस रेंज पे ये वाला स्मार्टफोन आता है उसमें ये वाहिद अकेला ही स्मार्टफोन है जो एक कर्व्ड डिस्प्ले आपको प्रोवाइड करता है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस भी 1000 निट्स है, रिफ्रेश रेट अच्छा है, तो डिस्प्ले काफ़ी स्मूथ फील होता है, ब्राइट डिस्प्ले है, कलर्स एक्यूरेट है, रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा है। तो डिज़ाइन और डिस्प्ले की कैटेगरी में नो डाउट Infinix zero 4G काफ़ी अमेजिंग स्मार्टफोन है। बैक साइड पे प्लास्टिक है और फ्रेम भी प्लास्टिक का ही प्रोवाइड किया गया है, लेकिन बैक साइड में इसमें जो एक नया वाइट कलर की फिनिश है मार्बल टाइप की, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। अब ये वाला स्मार्टफोन काफ़ी स्लिम है और सिर्फ 182 ग्राम के आसपास इसका वेट है, तो मोबाइल फ़ोन होल्ड करने में काफ़ी कंफर्टेबल है। लेकिन अब स्लिम है तो इसका ये मतलब नहीं है कि बैटरी पे कंप्रोमाइज़ किया गया है। बैटरी इसमें पाँच हज़ार एम एच की काफ़ी बड़े साइज़ की है और उसके साथ 45 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। ये वाला चार्जर इसके बॉक्स के अंदर आता है और इस बैटरी को तकरीबन 55 मिनट से एक घंटा के दरमियान फुल चार्ज कर देता है। अब बैटरी ये वाला स्मार्टफोन काफ़ी हद तक डिसेंट प्रोवाइड कर देगा क्योंकि इसमें जो प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है फोर जी प्रोसेसर है और इतनी ज़्यादा बैटरी कंज्यूम नहीं करता। Mediatek Helio G99 का 12 नैनोमीटर की फैब्रिकेशन पर बेस्ड इसमें प्रोसेसर है, जिसके एंटूटू पे स्कोर तकरीबन 3,70,000 के आसपास आते हैं। अब इस Infinix zero 30 4G के कंपटीशन में जो स्मार्टफोन है जैसे टेक्नो कैमन 20 प्रो है या Redmi Note 12S वगैरह हैं, तो उनमें भी Mediatek Helio G99 या G96 के प्रोसेसर ही प्रोवाइड किए गए हैं। तो परफॉर्मेंस आपको सिमिलर देखने को मिल जाएगी। इस पर गेमिंग वगैरह मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे आप ईजिली कर सकते हैं। डिस्प्ले काफ़ी स्मूथ है, कर्व डिस्प्ले है, तो उस वजह से गेमिंग में काफ़ी मज़ा आता है। सॉफ्टवेयर और परफॉर्मेंस में बाकी चीज़ों की बात करें तो एंड्रॉइड 13 के साथ XOS 13 के साथ आता है, तो लेटेस्ट Infinix की सारी फीचर्स इसमें मिल जाती हैं, जिसमें कस्टमाइजेशन की, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को लेके, वॉलपेपर्स को लेके काफ़ी कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस प्रोवाइड किए गए हैं। अब इसका एक वेरिएंट लॉन्च हुआ है, आठ जीबी की रैम के साथ दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज के साथ आता है और U F S two point two की स्टोरेज प्रोवाइड की गई है।
अब ये इस वजह से बता रहा हूँ कि इससे पहले जो Infinix zero 30 5G था उसमें UFS 3.1 की स्टोरेज थी। तो डे टू डे यूजेज के लिए सोशल मीडिया की ऐप्स आप स्क्रॉल करते हैं, Videos वगैरह देखते हैं या कैजुअल गेमिंग करते हैं तो ये वाला स्मार्टफोन अच्छी परफॉर्मेंस, स्मूथ परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर देगा और मोबाइल फ़ोन कहीं पे भी आपको स्लो फील नहीं होगा। लेकिन सॉफ्टवेयर में यहाँ पे सबसे बड़ा let down Infinix और टेक्नो के साथ ये होता है कि ये आपको सॉफ्टवेयर अपडेट्स प्रोवाइड नहीं करते। मैं सिक्योरिटी अपडेट्स की बात नहीं कर रहा, बल्कि जो मेजर सॉफ्टवेयर अपडेट्स होती हैं वो आपको ज़्यादातर प्रोवाइड नहीं की जाती। लेकिन पिछले एक साल से Infinix अपने तकरीबन ज़्यादातर स्मार्टफोन्स में एक ना एक मेजर एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर अपडेट आपको प्रोवाइड करता है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस स्मार्टफोन पे एंड्रॉयड 14 की अपडेट आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी XOS की जो अपडेट्स होती हैं या HiOS की टेक्नो और Infinix अपने स्मार्टफोन्स में प्रोवाइड करते रहते हैं। उसके बाद लास्ट डिपार्टमेंट कैमरा का है। जैसे मैंने बताया कि कैमरा में मेन डाउनग्रेड किया गया है। Infinix zero 30 5G का जो एक मेन हाईलाइटिंग फीचर था कि फ्रंट और बैक दोनों कैमरा से 4K 60 FPS तक आप वीडियो शूटिंग कर सकते थे। यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों कैमरा से मैक्सिमम 2K 30 FPS पे आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बैक साइड पे 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, दो दो मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर और मैक्रो कैमराज हैं। सामने 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ऑटो फोकस के साथ प्रोवाइड किया गया है। तो बैक साइड पे किसी किस्म का अल्ट्रा वाइड लेंस नहीं है। ये वाली Infinix zero 30 5G से Infinix zero 30 4G में डाउनग्रेड देखने को मिलती है। बाकी कैमराज जैसे टेक्नो कैमन 20 प्रो इस प्राइस रेंज पे प्रोवाइड करता है, ये वाला स्मार्टफोन भी बिल्कुल वैसे ही image algorithm MediaTek Helio G99 की वजह से प्रोवाइड कर देता है। तो ये वाला सारा सिनेरियो था Infinix zero 30 4G का, जिसकी प्राइस पाकिस्तानी करेंसी में आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी वाला साठ से पैंसठ हज़ार के आसपास होने वाला है। और इस प्राइस रेंज पे इसका जो curved AMOLED display है वो स्पेशल फीचर है और बाकी फीचर्स टेक्नो कैमन 20 प्रो जैसे ही तकरीबन प्रोवाइड कर देता है। बाकी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि पचास साठ हज़ार सत्तर हज़ार pkr यानी कि तकरीबन दो सौ डॉलर के आसपास कौन से स्मार्टफोन्स आपको बेस्ट देखने को मिल जाते हैं, Best Midrange smartphones. यहाँ पे वो वाली Videos प्रोवाइड कर दूंगा, उन Videos को चेकआउट कर लें। अगर आपका ये बजट है तो आपको ज़्यादा बेटर आइडिया हो जाएगा कि आपको कौन सा स्मार्टफोन परचेज़ करना चाहिए। Thank you very much, goodbye.